नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, जनरल नॉलेज साइंस का जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका सेट नंबर ए थर्ड है। तो इससे पहले के लेक्चर आप नहीं देख पाए हैं तो जाइए डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देखिए और अपना नोट्स भी साथ में बनाते चलिए, जिससे कि आप उसको लगातार रिवाइज करते रहिएगा। तो आपको ध्यान से देखना है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें। पीडीएफ आपको कुछ समय के बाद हमारे इस telegram चैनल पे मिल जाएगा। और देखिए, आपके पास कोई भी क्वेश्चन पेपर होता है तो आप इस जीमेल पे ज़रूर भेजने की कृपा करिएगा। तो देखिए, क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि which country has won the FIFA World Cup the maximum number of the times. तो maximum number of the times कौन से देश ने यहाँ पर जीता है? तो आंसर है ब्राज़ील। अब देखिए, ब्राज़ील जो है फीफा वर्ल्ड कप पाँच बार जीता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फीफा वर्ल्ड कप जो कि 1930 से शुरू हुआ, 1930 से शुरू हुआ। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 2018 में, 2018 में रसिया में जब हुआ था तो उस समय फ्रांस ने जीता था, सेकंड टाइटल था उनका। और ब्राज़ील जो है पांच टाइटल जीतकर मोस्ट सक्सेसफुल टीम रही है फीफा वर्ल्ड कप की, इसको आपको ध्यान रखिएगा। देखिए, क्वेश्चन है कि coconut trees are found in which type of the forest. तो देखिए, जो मैंग्रोव फॉरेस्ट होती है वहाँ पर जो है कोकोनट ट्री जो है ज़्यादा होती है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि coconut trees are found in the mangrove forest. Question है कि which state of India has launched one school one I A S scheme. तो देखिए, केरल गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया है, वन स्कूल वन आई ए एस, तो इसको ध्यान रखिएगा, केरल इसको शुरू किया है। उसका देखिए क्वेश्चन है कि which of the following is a cruise missile of India. तो देखिए, बेसिकली दो तरह के मिसाइलें होती है, बैलिस्टिक मिसाइल्स और क्रूज मिसाइल। तो यहाँ पर क्रूज मिसाइल का जो टाइप्स है वो है निर्भय। तो देखिए, भारत में बेसिकली दो इंपॉर्टेंट मिसाइल है, ध्यान रखिएगा क्रूज मिसाइल का, एक है निर्भय और ब्रह्मोस। तो ब्रह्मोस देखिए जो यहाँ पर ध्यान रखिएगा दो देशों का ज्वाइंट वेंचर के तहत इसको बनाया गया है, रसिया और इंडिया। तो भारत की जो ब्रह्मपुत्रा नदी है उसके ब्रह्म लिया गया, मोस मोस्कोवा नदी है रसिया की, तो इसके नाम पे जो है ब्रह्मोस मिसाइल है जो कि एक क्रूज मिसाइल है, और निर्भय भी एक क्रूज मिसाइल है। तो देखिए, निर्भय जो है India's first indigenously produce cruise missile that can be fire from land and submarine से, और missile is six metre long, point five metre wide with a launch weight जो है 1500 से 1600 है। It can be use to carry both conventional and the nuclear warhead and can strike target up to the thousand kilometre. तो इसको ध्यान रखिए। अब देखिए, अग्नि वन, अग्नि टू, थ्री, फोर, फाइव जो इंटरकंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि फाइव जो जिसकी रेंज बताई जा रही है 5000 किलोमीटर, तो और पृथ्वी टू, धनुष, ये तीनों आपको देखने को मिलेगी बैलिस्टिक मिसाइल है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल्स क्या है, तो यहाँ पर आपको अंतर भी पता चल जाएगा। तो देखिए, बैलिस्टिक मिसाइल्स होती है target as a projectile, जिसे इस तरह से ऊपर जाएगी पहले, उसके बाद फिर नीचे अपना टारगेट हिट करेगी और क्रूज मिसाइल जो है यहाँ पर सीधे इस तरह से जाती है। तो एक यहाँ पर आपको अंतर पता चल गया कि ballistic missile is target as a projectile from a single launch force with not much added guidance. उसके बाद देखिए cruise missile locate its target और has a preset target and navigate there. उसके बाद देखिए power on its way up only, उसके बाद power throughout its full journey cruise missile है, can be use for the nuclear attack के लिए, जबकि क्रूज मिसाइल है normally have an on board guidance and can follow preset path to the target and hit जो है target much more precisely because their primary use is not that of the nuclear attack. उसके देखिए रॉकेट पावर बूस्टर है, उसके टरबाइन पावर बूस्टर है, cruise missile fly up into the atmosphere, उसके rely on earth gravity target. तो ये ग्रेविटी पे डिपेंड करती है बैलिस्टिक मिसाइल, जबकि क्रूज मिसाइल जो है यहाँ पर अर्थ की ग्रेविटी पे डिपेंड नहीं करती है। और देखिए बैलिस्टिक मिसाइल को जब एक बार जो है छोड़ दिए तो उसको जो है रोक पाना मुश्किल होता है, अपने टारगेट को जाकर हिट कर करे, करेगी, जबकि क्रूज मिसाइल है एक बार हम छोड़े तब उसको हम यहाँ पर नेविगेट कर सकते हैं, तो उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये ज़्यादा जो है प्रिसाइज माना जाता है cruise missile as compare to the ballistics missile. तो इसको ध्यान रखिएगा। और बैलिस्टिक मिसाइल को छोड़ने के लिए दोस्तों जैसे सबमरीन से छोड़ सकते हैं, अर्थ से छोड़ सकते हैं, लेकिन इसको आप एयर से भी छोड़ सकते हैं क्रूज मिसाइल को, तो इसको आप लोग को ध्यान रखिएगा। उसके देखिए इंडिया सेलिब्रेट इट्स प्रवासी भारतीय दिवस इन 2021, यानी कि 2021 का जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया वो कौन से नंबर का था, तो सिक्सटीन्थ जो है प्रवासी भारतीय दिवस 2021 में मनाया गया। अब आपके मन में सवाल उठना चाहिए कि प्रवासी भारतीय दिवस आखिरकार मनाया क्यों जाता है। तो देखिए सबसे बड़े प्रवासी माने जाते हैं महात्मा गांधी, जो कि 1893, अठारह सौ तिरानवे से लेके 1915 तक साउथ अफ्रीका में रहे थे। तो 9 जनवरी तो आए थे कब, तो 9 जनवरी 1915 को साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस आए थे। तो सबसे बड़े प्रवासी महात्मा गांधी थे। तो जब भारत लौटे 9 जनवरी को, तो 9 जनवरी को ही हर साल भारतीय प्रवासी दिवस जो है मनाया जाता है। इसको ध्यान रखिएगा, प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी 1915 में जब गांधी जी आए थे उनके उपलक्ष्य में हर जो है कब से, तो 2003 से, 2003 से यानी कि 2003 में सबसे पहली बार जो है प्रवासी भारतीय दिवस जो है मनाया गया था, इसको ध्यान रखिएगा। और देखिए 2021 में जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया उसका जो है थीम क्या था, तो contributing to Atmanirbhar Bharat. Contributing to Atmanirbhar Bharat is the theme of the 2021, that is a sixteenth Pravasi Bharatiya Divas. और इसको वर्चुअली हेल्ड किया गया कहाँ, तो न्यू दिल्ली में, क्योंकि पेंडेमिक चल रहा है तो इस वजह से वर्चुअली इसको जो है सेलिब्रेट किया गया न्यू न्यू दिल्ली में। और इसका चीफ गेस्ट कौन थे 2021 के जो प्रवासी भारतीय दिवस थे, तो सूरीनाम के प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी। ध्यान रखिएगा, सूरीनाम के president Chandrika Prasad Santokhi is the chief guest of the sixteenth Pravasi Bharatiya Divas.
क्वेश्चन है कि what is the mission life of the Cartosat three satellite launch by ISRO. तो देखिए इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो कि भारत की स्पेस एजेंसी है, इसके द्वारा जो है कार्टोसैट थ्री लॉन्च किया गया था। कब? तो 27 नवंबर, 27 नवंबर 2019 को, 2019 को लॉन्च किया गया कार्टोसैट थ्री, जिसके लाइफ बताया जा रहा है पाँच साल तक, यानी कि उन्नीस सौ, यानी कि 2019 से लेकर 2024 के आसपास तक काम करेगा। और जो कार्टोसैट थ्री है ये किस तरह का सैटेलाइट है? तो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। और इसको लॉन्च किया गया था, जो लॉन्च व्हीकल था वो था P S L V, P S L V C forty seven, C forty seven के द्वारा, यानी कि polar satellite launch vehicle C forty seven के द्वारा कार्टोसैट थ्री को 27 नवंबर 2019 को लॉन्च किया गया और जिसके लाइफ बताया जा रहा है पाँच साल। क्वेश्चन है कि which article of the Indian constitution is related with the provision as to the financial emergency. तो देखिए थैंकफुली भारत में अभी तक एक भी बार फाइनेंशियल इमरजेंसी इम्पोज नहीं की गई है। तो ध्यान रखिएगा भारत में तीन तरह के बेसिकली इमरजेंसी लगाए जा सकते हैं by president of India. First है, आपको ध्यान रखना है नेशनल इमरजेंसी, तो national emergency under article 352। उसके बाद स्टेट इमरजेंसी यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी उसको बोलते हैं, जिसको प्रेसिडेंट रूल बोलते हैं 356 के तहत। उसके बाद फाइनेंशियल इमरजेंसी 360 आर्टिकल के तहत फाइनेंशियल इमरजेंसी प्रेसिडेंट के द्वारा लगाया जा सकता है। क्वेश्चन है कि santoor is a type of which types of the वाद्य। तो देखिए जो वाद्य यंत्र हैं, जो वाद्य हैं वो बेसिकली जो संतूर है, देखिए इसमें स्प्रिंग लगे हुए हैं, तो ये तात जो है वाद्य के अंतर्गत आते हैं, तात वाद्य हैं उनके अंतर्गत आते हैं। अब देखिए जो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि नाट्य शास्त्र जो भरत मुनि के द्वारा कंपोज किया गया, तो जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसको चार ग्रुप में बेसिकली बांटा गया है। सबसे पहला यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो है यहाँ पर क्या है, तो अवनध, अवनध वाद्य, उसके बाद तात्वाद, घनवाद्य और सुशीर वाद्य। तो देखिए इसको जो है परकशन इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं अवनदवाद को। तात्वाद को देखिए स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट। तो यही क्वेश्चन था कि संतूर जिसमें स्ट्रिंग लगा हुआ है वो आपको तात्वाद्य है क्योंकि स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट है। उसके बाद देखिए घन वाद्य को बोलते हैं सॉलिड इंस्ट्रूमेंट और सुशीर वाद्य को बोलते हैं विंड इंस्ट्रूमेंट। तो इसको आपको ध्यान रखना है, चार तरह के इंस्ट्रूमेंट बेसिकली आपको ध्यान रखने हैं। क्वेश्चन है कि in pre independent India who were the first to discuss the concept of the poverty line. तो देखिए पॉवर्टी लाइन को डिस्कस करना बहुत ही ज़रूरी होता है किसी भी गवर्नमेंट के द्वारा। तो देखिए प्री इंडिपेंडेंट इंडिया में दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले जो है डिस्कस किए थे पॉवर्टी लाइन को। तो ध्यान रखिएगा दादा भाई नौरोजी और इनकी एक बुक है poverty and un British rule in India, इसमें इन्होंने इसका जिक्र किया है। तो ध्यान रखिएगा poverty and un British rule in India is written by Dadabhai Naoroji.
क्वेश्चन है कि in the Henley passport index 2021 which country has top the list. तो देखिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स बहुत ही प्रतिष्ठित एक इंडेक्स है जो कि हेनले एंड पार्टनर के द्वारा और आई ए टी ए के द्वारा सहयोग से जो है इसको रिलीज़ किया जाता है। तो इसको ध्यान रखिएगा, जापान और सिंगापुर संयुक्त रूप से। तो यहाँ पर देखिए जापान और सिंगापुर दोनों होना चाहिए था आंसर, लेकिन जो एग्ज़ाम एजेंसी है वो जापान ने यहाँ पर करेक्ट आंसर दिया है। लेकिन जैसा कि आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि the Henley passport index is the original authoritative ranking of all the world passport according to the number of the destination their holder can access without a prior visa. यानी कि प्रायर वीज़ा के आप कितने देशों में जो है यहाँ पर वीज़ा जो है फ्री ट्रेवल या फिर वीज़ा ऑन अराइवल कितने देशों में आपको फैसिलिटी मिलती है, तो उस देश को जो है नंबर वन पे रखा जाता है। जैसे कि आप जापान के अगर नागरिक हैं तो आपको एक सौ बानवे यानी कि 192 कंट्रीज़ में आपको जब जाएंगे तब वीज़ा की ज़रूरत है या फिर वीज़ा फ्री ट्रेवल आप कर सकते हैं। और भारत की देखिए रैंकिंग 2021 की रैंकिंग ये है, तो 2021 की रैंकिंग भारत यहाँ पर फिसल कर यहाँ पर 90 नंबर पे पहुँच चुका है। और ये आपको है 58 कंट्री में हम लोग जो है जा सकते हैं वीज़ा ऑन अराइवल या फिर वीज़ा फ्री। और देखिए 2020 का जो भारत का रैंकिंग था वो 82 था। देखिए कंट्री उतना ही अभी तक है, 58 कंट्री में जो है इस तरह की फैसिलिटी है, लेकिन रैंकिंग भारत को यहाँ पर 82 से लेके 90 पहुँच चुका है। जबकि देखिए जापान और सिंगापुर दोनों संयुक्त रूप से नंबर वन है, 192 कंट्री में इनको जो है वीज़ा ऑन अराइवल या फिर फ्री वीज़ा ट्रिपल जो है दिया जाता है। और देखिए I A T A international air transport association की मदद से ये लोग जारी करते हैं Henley and partner research team. देखिए क्वेश्चन है कि Simon commission arrived in India. तो देखिए साइमन कमीशन जो है 1927 में बनाया गया था और भारत जब आया था तो हो चुका था 1928, तो 1928 में भारत ये आया था। अब देखिए इसके बारे में और फैक्ट जानिए तो Simon commission group appointed in November 1927 by the British Conservative government under the Stanley Baldwin to report on the working of the Indian constitution establish by the government of India act. यानी कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जो बनाई गई थी उसके जो है देखने के लिए कि किस तरह से काम कर रही है, सेवन मेंबर का एक कमेटी बनाया गया, कमीशन बनाया गया बेसिकली, जिसको साइमन जो है हेड कर रहे थे, जॉन साइमन, तो उन्हीं के नाम पे जो है साइमन कमीशन जो है रखा गया, जो कि भारत आया था 1928 में। अब देखिए क्वेश्चन है कि the circulatory system of the human consist of, जो जो सर्कुलेटरी सिस्टम है ह्यूमन का उसमें ब्लड भी यहाँ पर शामिल है और हार्ट भी शामिल है, तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है।
उसके देखिए क्वेश्चन है कि what is the valency of helium. तो देखिए हीलियम एक नोबेल गैस है और इसका जो है एटॉमिक नंबर दो है, जबकि एटॉमिक वेट है चार और इसका सिंबल एच ई है, ध्यान रखिएगा। और इसके देखिए एक नोबेल गैस है, जैसा कि मैंने बताया हेक्सागोनल स्ट्रक्चर है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर इसका, और वन एस टू इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है और इसके जो वैलेंसी है वो है जीरो, जीरो वैलेंसी है, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसका देखिए क्वेश्चन है कि plant tissue are of main type. देखिए बहुत सारे जो जगह यहाँ पर आपको तीन टाइप दिए होंगे, लेकिन मैंने एन सी ई आर टी से कंफर्म किया है कि इसका दो टाइप ही है कि plant tissue are of mainly two types, that is a meristematic tissue and permanent tissue. इसके फिर अदर क्लासिफिकेशंस है, लेकिन बेसिकली प्लांट टिश्यू जो है दो तरह के हैं, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यू। उसका देखिए क्वेश्चन है कि which of the following relation regarding friction is correct. तो देखिए फ्रिक्शंस जो है सबसे ज़्यादा होती है स्टैटिक, उसके बाद यहाँ पर स्लाइडिंग, फिर रोलिंग। तो इस तरह से सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है स्टैटिक है, स्टैटिक फ्रिक्शन, फिर स्लाइडिंग, फिर रोलिंग। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। So thank you.